Welcome to my YouTube channel Samarpan the learning point. दोस्तों, आज मैं आपके लिए 24 नवंबर से लेकर 30 नवंबर तक के CURRENT AFFAIRS के जितने भी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसे आज मैं कवर करूंगी। फ्रेंड्स, आजकल लगभग सारे एग्जाम में CURRENT AFFAIRS एक महत्वपूर्ण टॉपिक बन चुका है, इसलिए मैं उम्मीद करती हूँ आज का हमारा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो और आप इस वीडियो को लास्ट तक देखने का प्रयास करें। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किसे अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ग्रेटा थुनबर्ग को अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कौन सा राज्य क्रिकेटरों के साथ अनुबंध करने वाला पहला राज्य बना है? तो ये उत्तराखंड है जिसने क्रिकेटरों के साथ अनुबंध करने वाला पहला राज्य बना है। उत्तराखंड उत्तराखंड की राजधानी देहरादून है। यहाँ के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं तथा राज्यपाल बेबी रानी मौर्य हैं। मिस्टर यूनिवर्स का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? चित्रेश नटराजन मिस्टर यूनिवर्स का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं। किस देश ने भारत को एम के फोर्टी फाइव तोप देने का फैसला किया है? ये अमेरिका ने भारत को एम के फोर्टी फाइव तोप देने का फैसला किया है। अमेरिका अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी है। यहाँ की मुद्रा डॉलर है तथा राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप हैं। और हमारे देश भारत में राष्ट्रपति का पद अमेरिका के संविधान से ही लिया गया है। Indo Arab Leaders Summit and Awards 2019 में किसे सम्मानित किया गया है? तो ये बजरंग पुनिया को Indo Arab Leaders Summit and Awards 2019 से सम्मानित किया गया है। मत्स्यकार भरोसा योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो ये आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने मत्स्यकार भरोसा योजना शुरू की है। आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद है। यहाँ के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी हैं तथा राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन हैं।
भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट कौन बनी है? शिवांगी भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट बनी हैं। किस राज्य के विधि आयोग ने जबरन या धोखे से धर्म परिवर्तन पर सात साल की सजा का प्रावधान किया है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य के विधि आयोग ने जबरन या धोखे से धर्म परिवर्तन पर सात साल की सजा का प्रावधान किया है। उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं तथा राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। डेविस कप 2019 का खिताब किसने जीता है? राफेल नडाल ने डेविस कप 2019 का खिताब जीता है। संगाई महोत्सव 2019 की शुरुआत कहाँ हुई है? तो ये मणिपुर में संगाई महोत्सव की शुरुआत हुई है। मणिपुर मणिपुर की राजधानी इम्फाल है। यहाँ के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह हैं तथा राज्यपाल नजमा हेपतुल्ला हैं। किसने स्कॉटिश ओपन का खिताब जीता है? लक्ष्य सेन ने स्कॉटिश ओपन का खिताब जीता है। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? क्लाइमेट इमरजेंसी को ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर चुना गया है। संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन निकाय के प्रमुख कौन बने हैं? सुमन बिल्ला संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन निकाय के प्रमुख बने हैं। किस राज्य सरकार ने नौकरियों में खिलाड़ियों के लिए पाँच परसेंट आरक्षण की घोषणा की है? तो ये मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने नौकरियों में खिलाड़ियों के लिए फाइव परसेंट आरक्षण की घोषणा की है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। यहाँ के मुख्यमंत्री कमलनाथ हैं तथा राज्यपाल लालजी टंडन हैं। तीसरा सैन साहित्य महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये चंडीगढ़ में तीसरा सैन साहित्य महोत्सव आयोजित किया जाएगा। किस राज्य सरकार ने नागरिक हेल्पलाइन नंबर वन फोर फोर शून्य शून्य लॉन्च किया है? तो ये आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने नागरिक हेल्पलाइन नंबर वन फोर फोर शून्य शून्य लॉन्च किया है।
किसे अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम अवार्ड से सम्मानित किया गया है? नेहा दीक्षित को अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम अवार्ड से सम्मानित किया गया है। किस राज्य के पर्यटन विकास निगम ने टाइम्स ग्रुप के साथ समझौता किया है? असम राज्य के पर्यटन विकास निगम ने टाइम्स ग्रुप के साथ समझौता किया है। असम की राजधानी दिसपुर है। यहाँ के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल हैं तथा राज्यपाल जगदीश मुखी हैं। किस राज्य सरकार ने गिद्ध संरक्षण केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने गिद्ध संरक्षण केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है और मैं उत्तर प्रदेश के बारे में पहले बता चुकी हूँ। सैतालीसवीं अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस का शुभारंभ कहाँ हुआ है? तो ये लखनऊ में सैतालीसवीं अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस का शुभारंभ हुआ है। महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री बने हैं। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है और यहाँ के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हैं। भारत और किस देश ने पहला द्विपक्षीय माइनेक्स 2019 अभ्यास आयोजित किया है? तो ये जापान ने भारत के साथ मिलकर पहला द्विपक्षीय माइनेक्स 2019 अभ्यास आयोजित किया है। जापान जापान की राजधानी टोक्यो है। यहाँ की मुद्रा येन है तथा प्रधानमंत्री शिंजो आबे हैं। टाटा कम्युनिकेशन ने किसे अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? ऐसे लक्ष्मी नारायण को टाटा कम्युनिकेशन ने अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया है।
गोल्डन पीकॉक अवार्ड किस फ़िल्म ने जीता है? तो ये पार्टिकल्स फ़िल्म ने गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है। किसने कर्तव्य पोर्टल का शुभारंभ किया है? रमेश पोखरियाल निशंक ने कर्तव्य पोर्टल का शुभारंभ किया है। और ये कर्तव्य पोर्टल मानसिक निबंध प्रतियोगिता के लिए एक पोर्टल है। रमेश पोखरियाल निशंक केंद्रीय रमेश पोखरियाल निशंक केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ आज का हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि वीडियो लोड होते ही आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके। और हमारे वीडियो में कुछ कमी हो तो उसे कमेंट करके बता दें। धन्यवाद।